नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel knowledge humsafar में, एक सफ़र सफलता की ओर। तो हम लोग जो अपने डिस्कस कर रहे थे टॉपिक को, उस टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं और फिर जो हमारा ये लेक्चर है वो आज भी क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन रहने वाला है, इसलिए आप लोग थोड़ा सा धैर्यपूर्वक रहिए। और यदि आप धैर्यपूर्वक बने रहते हैं तो ये चैप्टर आपका चल रहा है, जो आपका लेक्चर चल रहा है limit का, वो बिल्कुल ही अब धीरे धीरे अबाउट टू एंड यानी अपने खत्म होने के कगार पे है। और आज हम लोग का लेक्चर थोड़ा सा शॉर्ट लेक्चर होगा, वो इसलिए क्योंकि जो limit का पार्ट है वो बेसिकली आज आप लोगों को मैं क्लियर कर दूंगा। इसके बाद फिर limit का पोर्शन तो ऑलरेडी आपका जो बताया हूं मैं वो यूज होगा, उसके साथ फिर है ना जो मैं ये वाला पार्ट आपका जो कंटिन्यूटी है, ठीक है, इसको भी लेकर साथ में चलूंगा। ये जो कंटिन्यूटी है इसको भी कवर करते रहूंगा साथ में। limit के साथ साथ हम लोग क्या कवर करेंगे, कंटिन्यूटी कवर करेंगे। अब जो इलेवेंथ वाले स्टूडेंट होंगे वो बोल रहे होंगे कि जो हम लोग को कंटिन्यूटी तो पढ़ना नहीं है, तो बेसिकली जो कंटिन्यूटी है ना वो limit से ज़्यादा कुछ अलग है नहीं। तो आप यदि इसको पढ़ते हैं तो वो आपको बेनिफिट हो जाएगा। वो बेनिफिट कैसे होगा, तो यदि आप अभी हैं इलेवेंथ में तो तो ऑब्वियस बात है कि आप ट्वेल्थ में जाएंगे, और यहाँ पे आप यदि limit पढ़ रहे हैं और कंटिन्यूटी को भी थोड़ा सा देख लेते हैं तो वहाँ आपको बहुत ही आसान हो जाएगा इस चैप्टर को सोल्व करना। चलिए तो ठीक है, वो भी देख लेंगे इस कंटिन्यूटी को। और जो ट्वेल्थ वाले लोग हैं वो तो ध्यानपूर्वक इस लेक्चर्स को देखें, या फिर जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के होंगे उनको तो दोनों चीज़ पूछा जाता है, इलेवेंथ से रिलेटेड टॉपिक भी और ट्वेल्थ से भी रिलेटेड टॉपिक, तो उनके लिए तो कोई परेशानी की बात है नहीं। तो चलिए हम अपने टॉपिक को शुरू करते हैं। और जो हमारा है लेक्चर नंबर सिक्स आज है, ठीक है। ऑलरेडी हम लोगों ने पांच लेक्चर कर रखा है। यदि आप वो लेक्चर नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां से जाकर आप लोग आसानी से देख सकते हैं। चलिए, तो हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में क्या डिस्कस किया है ये थोड़ा सा जान लेते हैं। हमारा जो प्रीवियस लेक्चर था उसका लास्ट क्वेश्चन देखिए क्या था, limit एक्स टेंड्स टू आपका हो गया zero cos two x minus one divided by cos x minus one. ये जो क्वेश्चन था हमारा प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया गया था, वो लास्ट क्वेश्चन था। तो इस क्वेश्चन को हम लोगों ने थोड़ा सा एक कंसेप्ट इसका जो था वो मैं आप लोगों को लिख भी दिया था इसके साइड में, और फिर ये बनाते बनाते सॉल्यूशन पूरा बोर्ड आप लोगों को भर गया था। यानी एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन था, मतलब इसमें बहुत सारे कंसेप्ट छिपे हुए थे। यदि इस क्वेश्चन को आप लोग समझ भी लेते हैं तो इस तरह के बाकी जो नेक्स्ट क्वेश्चन होंगे वो तो आप कर लीजिएगा, और उस, उसके साथ साथ इसके साथ साथ बाकी जो क्वेश्चन होंगे उसको भी आप डील कर पाइएगा, क्योंकि वहाँ पे मैं बहुत सारा चीज़ बताया था और इस क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा टाइम दिया था वहाँ पे। चलिए तो आज क्या जानेंगे, ये तो बात हुई प्रीवियस लेक्चर की, तो आज अपने कौन से क्वेश्चन के साथ अपने इस लेक्चर को शुरू करेंगे ये जानेंगे। तो देखिए आज हम लोग का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन वो है आपके लिए, मैं देख लेता हूँ थोड़ा क्वेश्चन। चलिए आ गया है आपका question, limit x tends to zero a x plus x cos x divided by b sin x। चलिए ये रहा आपके लिए क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे ये जानेंगे। तो हमारा जो फर्स्ट स्टेप है वो क्या है ये देखते हैं यहाँ पे। चलिए स्टेप फर्स्ट की बात करते हैं हम। स्टेप फर्स्ट मेरा यही है कि ये जो x tends to zero limit दिया हुआ है, देखिए फिर से मुझे याद आया तो मैं limit इस तरह से लिख दिया ताकि स्टूडेंट को ऐसा नहीं दिखे जो limit में लिखता था वो इलेवन की तरह दिखता था। तो चलिए इसको मैं करेक्ट कर दिया, इस तरह से लिख दिया। स्टेप वन क्या है, इस वैल्यू को पुट करेंगे x की जगह पे, a into zero plus zero into cos x यानी cos zero divided by b sine zero. तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, आप देख रहे होंगे यहाँ पे zero plus zero divided by zero, sine zero क्या होता है आपका, साइन जीरो जीरो होता है। तो ये क्या आ गया, जीरो बाई जीरो फॉर्म में आ गया, जीरो बाई जीरो फॉर्मेट में आ गया। तो यहाँ पे हमारा ये जो फर्स्ट स्टेप वाला रूल था वो तो यहाँ पे फेल हो गया, ये तो जीरो बाई जीरो फॉर्म में आ गया, इससे सोल्व होगा नहीं। तो हम लोग करेंगे क्या, तो इसको सोल्व करने के लिए हम लोग को कुछ नया तरीका ढूंढना होगा। तो ये चीज़ हम लोग जान भी रहे हैं कि इस फॉर्म में यदि आ जाता है तो कुछ नया तरीका अप्लाई करने का कोशिश करते हैं। वो नया तरीका क्या है ये देखते हैं। चलिए इसमें से जो ऊपर लिखा हुआ टर्म है, क्या इसमें से आप लोग को x common दिख रहा है? तो बिल्कुल दिख रहा है, x common ले लेते हैं यहाँ से। चलिए यहाँ पे लिख देते हैं a plus cos x divided by b sine x. ये जो limit वाला पोर्शन था वो तो आपका वही का वही सेम रह जाएगा। चलिए इतना हो गया। अब इतना के बाद हम क्या कर सकते हैं, क्या मैं इस x को, देखिए इसको मेंशन कर रहा हूं, क्या मैं इस x को नीचे ले आ सकता हूं? तो बिल्कुल आ सकता हूं। वो किस फॉर्मेट में लाऊंगा ये आप लोग देखिए आगे पे। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग उस x को नीचे लाने का कोशिश करेंगे। वो क्यों करेंगे ये भी मैं आप लोगों को बताता हूं। चलिए देखते हैं, ऊपर हो जाएगा a plus cos x divided by b sine x, और ये जो आपका x था उसको यदि मैं नीचे लाता हूं तो आपका कितना आ जाएगा, ये one by x था जो वन बाई एक्स के रूप में नीचे आ जाएगा। ये जो x था उसको नीचे लिखना चाहूँ तो वन बाई एक्स के रूप में नीचे लिख सकता हूँ, क्योंकि यदि मैं इसको ऊपर भी करूँ तो सेम वैल्यू आपको दे दे, इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसको मैं यदि नीचे ले आऊँ तो। अब यहाँ से आप लोगों को क्या दिख रहा है, यहाँ से आप लोग को ये दिखना चाहिए limit x tends to zero sine x divided by x, कुछ इस तरह का फॉर्मेट हम लोगों ने पढ़ रखा है। उसका वैल्यू क्या होता है, तो उसका वैल्यू होता है आपका वन। तो वन जो वैल्यू होता है उसको यहाँ पे यूज करके इस क्वेश्चन को सोल्व करने का कोशिश करेंगे। तो वही चीज यहाँ पे आप लिखिए इसको, limit x tends to zero a plus cos x, बस इसी चीज को एक अरेंज्ड फॉर्मेट में मैं लिख रहा हूं आप लोग के लिए, b sine x divided by x। ये जो वन बाई एक्स था इसको x को इसके नीचे ले आया, ये मल्टीप्लाई में है तो इसके नीचे नहीं भी लिखता हूं तो कोई परेशानी नहीं है। चलिए इस फॉर्मेट में आ गया। अब क्या, अब तो बात रही इस बात की। देखिए जैसे इस फॉर्मेट में यदि आ जाता है और limit x tends to zero है तो उसका वैल्यू क्या हो जाता है, इसका वैल्यू पूरा का पूरा का वैल्यू हो जाता है आपका वन। ये जो टर्म है limit x tends to zero sine x divided by x is equal to one, ये ऑलरेडी हम लोगों ने जान रखा है। यदि प्रीवियस क्लास आप किए हैं तो ये चीज तो आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, क्योंकि लगभग हर एक क्वेश्चन में हम लोगों ने इस चीज का यूज किया है। चलिए ये हो गया आपका वैल्यू वन। अब वैल्यू पुट करते हैं बाकी जगह भी, हम लोग बाकी जगह limit का वैल्यू पुट करते हैं, एक्स के जगह पे जीरो पुट करेंगे तो a plus cos zero divided by b into इसका वैल्यू तो वन आ गया, वन। चलिए तो क्या आ जाएगा इसका value, a plus cos zero का value one, a plus one divided by b, यही जो है आपका वो सोल्व होकर इसका आंसर आ गया। अब ये जो पूरा का पूरा है हमारा इसका सॉल्यूशन हो गया। तो इस क्वेश्चन को बिल्कुल ही आसानी तरीके से हम लोग कर पाए, वो इस तरह इसलिए कर पाए क्योंकि हर एक कंसेप्ट को ऑलरेडी पहले से आप लोगों को मैंने बता रखा है प्रीवियस लेक्चर में। तो फिर से रिक्वेस्ट करूंगा उन लोगों को जो लोग यहाँ पे नए हैं, जो हमारा चैनल है knowledge humsafar, उससे आप यदि जुड़े रहते हैं तो हर एक कंसेप्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा, कुछ भी कंसेप्ट नहीं रहेगा ऐसा जो आप लोगों को छोड़ा जाएगा। तो इसको आप नोट डाउन कीजिए, फिर हम लोग कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। तो जल्दी से इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं या फिर वीडियो को आप रोक कर भी इसे नोट डाउन कर सकते हैं। हम अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्योंकि हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा कंसेप्ट बहुत कम समय में जानना है।
चलिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है वो देख लेंगे। तो ये तो हो गया आपका ये वाला क्वेश्चन। अब जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कुछ इस तरह से। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप अपना limit x tends to zero x sec x, इसको सोल्व करना है या फिर बोले तो इसको इवेलुएट करना है, इसका वैल्यू निकालना है। तो ये कैसे निकलेगा वैल्यू, यदि आप इस क्वेश्चन को कर पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। देखिए कैसे क्वेश्चन होगा। यदि मैं बोलूं आप लोगों को limit x tends to zero x into sec x को क्या लिख सकते हैं, जो सेक एक्स है वो कॉस एक्स का रेसिप्रोकल होता है, तो वन बाई कॉस एक्स इसको भी लिख सकते हैं। ये तो हुई बात किसकी, ट्रिगोनोमेट्री की। ये तो ऑलरेडी आप लोग टेंथ में भी पढ़ चुके हैं। और फिर इसके अलावे मैं आप लोगों को जो ट्रिगोनोमेट्री के लेक्चर है, ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन के इलेवंथ क्लास के, उसमें भी बता दिया हूँ। तो यदि आप उसे देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन लिख के एक टॉपिक बनाया हुआ है, वहाँ पे यदि सर्च करते हैं आप तो आप लोगों को हर एक कंसेप्ट के बारे में पता चलेगा जो ट्रिगोनोमेट्री में ज़रूरी होते हैं। चलिए तो क्या कर सकते हैं, इसको इसको लिख सकते हैं one by cos x, one by cos x लिख दिए। अब क्या करेंगे, इस जीरो को पुट करेंगे। अब इस जीरो को यदि हम पुट करते हैं तो क्या वैल्यू आ जाएगा, जीरो को पुट करते हैं तो zero multiply one divided by cos zero, zero into one by cos zero, तो क्या हो जाएगा value, zero into one divided by cos zero का वैल्यू क्या होता है, यदि मैं कॉस जीरो की वैल्यू की बात करूं तो आपका वैल्यू वन होता है, तो इसका टोटल वैल्यू जीरो हो जाएगा और हमारा जीरो है वो यहाँ का आंसर हो जाएगा। तो बिल्कुल ही आसान प्रश्न थे, हम लोगों ने तीस या चालीस सेकंड में लगभग इस क्वेश्चन को सोल्व कर लिए। वो इसलिए सोल्व कर लिए क्योंकि जो कंसेप्ट हमारा है वो ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में खत्म हो चुका है और अभी हम क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन कर रहे हैं। जो लोग इस क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन को लगातार कर रहे हैं, यानी प्रीवियस वीडियो को भी देखे होंगे, वो आसानी से इस क्वेश्चन को लगा लेंगे, और जो नहीं देखे उन्हें हो सकता है थोड़ी परेशानी हो, लेकिन कोई बात नहीं, यदि आप नए हैं तो जुड़े रहिए, आप भी धीरे धीरे इस तरह के क्वेश्चन को आसानी से कर पाइएगा। आप लोग इसे नोट डाउन कीजिए, फिर कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे और फिर जो हमारा limit का टॉपिक होगा वो धीरे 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 खत्म हो जाएगा। मतलब limit के बाद हम लोग कंटिन्यूटी शुरू करेंगे, उस कंटिन्यूटी में भी limit का यूज होगा। तो इस कंटिन्यूटी में limit का यूज करते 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 कुछ इस कुछ इस काबिल बन जाएंगे कि limit का हम लोग मास्टर हो जाएंगे। चलिए कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, चलिए देखिए एक क्वेश्चन आप लोग के लिए मैं देता हूँ, ये आपके लिए कुछ नया सा क्वेश्चन बन जाएगा। आप लोगों ने यदि इलेवेंथ वाले जो लोग होंगे इस तरह के क्वेश्चन अभी शायद नहीं देखे होंगे, यदि आप पढ़ रखे हैं पहले से तो देखे होंगे ज़रूर। ठीक है, मैं डायरेक्टली इस क्वेश्चन को थोड़ा सा शॉर्ट करके लिखता हूँ ताकि लोग समझ पाए इस क्वेश्चन को। चलिए, एफ एक्स एक्स दिया हुआ है, इस वो इक्वल टू है टू एक्स प्लस थ्री, आपका दिया है किसके लिए, x is less than zero, और ये है three into x plus one, ये है x greater than zero. कुछ इस तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है और हम लोग को इसका सॉल्यूशन निकालना है। तो देखेंगे इस क्वेश्चन के बारे में भी हम लोग ये किस प्रकार से इस क्वेश्चन को हम लोग कर पाएंगे। तो ये चीज़ दो चीज़ दिया हुआ है, ऊपर वाला चीज़ तो आप लिख लिए होंगे तो इसको मैं मिटा भी देता हूँ। चलिए, ये हमारा रहा क्वेश्चन। अब हम लोग देखेंगे कि कैसे इस क्वेश्चन को हम लोग सोल्व कर पाएंगे। यहाँ पे क्या था, थ्री था। यदि इस क्वेश्चन को सोल्व करने की बात आए तो इस तरह के जो चीज़ है वो आप लोगों को शायद नए दिख रहे होंगे, तो ये ऑलरेडी आप लोगों ने देख रखा है कहाँ पे, ये मैं आप लोग को बताऊंगा। यदि आप पढ़े होंगे क्या, इनइक्वलिटी, यदि आप इनइक्वलिटी पढ़े होंगे तो उसमें ये सब टर्म देखे होंगे, लेस देन, ग्रेटर देन, इस तरह की चीज आप लोग वहां पढ़ रखे होंगे। यदि आप नहीं भी देखें तो कोई परेशानी नहीं होने वाली है, मैं आप लोगों को यहाँ ही समझा देता हूँ। और यदि आप देखना चाहते हैं तो आपको इनइक्वलिटी के भी वीडियो रिकॉर्डेड हैं, वो भी अपलोडेड हैं, वो भी देख सकते हैं। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, एक्स है जो जीरो से छोटा है या फिर बराबर है, ठीक है, एक्स है जो जीरो से बड़ा है। इस केस में एक्स है जो क्या है आपका, जीरो से छोटा या फिर जीरो से बराबर है। इस केस में एक्स है जो आपका जीरो से बड़ा है। तो दो केस हम लोग को दिया गया है, एक पॉइंट जीरो है उस केस में जीरो से छोटा और फिर जीरो के बराबर काली बराबर वाले के लिए ये फंक्शन दिया हुआ है ऊपर वाला, और फिर जीरो से बड़ा के लिए फंक्शन आपका ये वाला दिया हुआ है। तो हम लोग वही सोल्व करेंगे। हम लोग क्या करते थे, हम लोग का फंडा क्या था वो हम लोग देखेंगे। Limit x tends to zero, यदि मैं बात करूं लेफ्ट हैंड limit की, ये टर्म मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता रखा है फर्स्ट लेक्चर में। लेफ्ट हैंड limit क्या होता है, वो होता है यानी कोई पॉइंट दे दे उससे जस्ट है जो लेफ्ट साइड का पॉइंट होता है। यदि मैं नंबर लाइन ये है और ये हमारा है जीरो, तो इस पॉइंट की मैं बात करूं तो ये मेरा होगा जीरो के लिए लेफ्ट हैंड साइड और ये हो जाएगा राइट हैंड साइड, यानी राइट साइड में उसका राइट हैंड साइड और लेफ्ट साइड में लेफ्ट हैंड साइड। तो चलिए x tends to zero minus यानी जीरो से थोड़ा सा छोटा, तो इसके लिए कौन सा फंक्शन है, जीरो से थोड़ा सा छोटा के लिए फंक्शन है आपका टू एक्स प्लस थ्री, तो इसके लिए लिख देंगे टू एक्स प्लस थ्री। ठीक है, ये हो गया किसके लिए, लेफ्ट हैंड limit के लिए। अब राइट हैंड limit के लिए क्या होगा, limit x tends to zero plus, ठीक है, जीरो प्लस के लिए क्या फंक्शन दिया हुआ है, जीरो से थोड़ा सा यदि बड़ा हो तो उसके लिए दिया गया है three into x plus one. चलिए तो जीरो प्लस के लिए दिया हुआ है three into x plus one, ये चीज हो गया। अब दोनों को हम लोग को सोल्व करना है और फिर वैल्यू को निकालना है। ठीक है, तो यदि जीरो माइनस की बात आए तो यहाँ पे पुट कर देंगे जीरो, तो two into zero plus three, तो क्या आपका आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। ठीक है, इसके साथ फिर यदि मैं बात करूं इस क्वेश्चन की तो देखेंगे वही जीरो पुट करेंगे यहाँ भी, three into zero plus one, तो ये भी आपका थ्री आ गया। तो कुछ इस प्रकार से हमारा जो लेफ्ट हैंड limit है वो राइट हैंड limit के इक्वल आ गया। तो जो लेफ्ट हैंड limit है राइट हैंड limit है दोनों आपका निकल रहा है, तो ये limit, ये जो वैल्यू है इवैल्यूएट हो गया हमारा, और ये वैल्यू है जो हमेशा थ्री आ जाएगा। अब बात रही left hand limit right hand limit की, तो ये तो चीज़ हम पढ़ रहे हैं limit में, और कुछ देर पहले मैं यही बोल रहा था कि limit से जस्ट आगे बढ़ेंगे तो हम लोग पढ़ेंगे कंटिन्यूटी। कंटिन्यूटी में बेसिकली limit से ज़्यादा कुछ डिफरेंस है नहीं। उसमें होता क्या है, लेफ्ट हैंड limit तो निकालेंगे ही, राइट हैंड limit तो निकालेंगे ही, उसके साथ फिर हम लोग करेंगे फंक्शन भी निकालेंगे। अब फंक्शन क्या बोले तो ये जो x is equal to zero भी यहाँ पे इंक्लूडेड है, उस वाले टर्म पे यदि हम निकाल लेते हैं इसका वैल्यू, और फिर क्या होगा, left hand limit is equal to right hand limit होता है और उसके साथ फंक्शन भी बराबर होता है, तब फिर जो हमारा वैल्यू है वो कंटिन्यूअस हो जाएगा। ये चीज़ हम लोग आगे जानेंगे। अभी तो फिलहाल यही देख रहे थे कि लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit है जो बराबर आ गया, left hand limit is equal to right hand limit. तो हमारा limit एग्जिस्ट किया यहाँ पे, और फिर limit का यदि वैल्यू पूछे तो इसका वैल्यू यदि सोल्व करते हैं तो इवेल्युएट किए तो वैल्यू आया हमारा थ्री। तो ये क्वेश्चन भी हम लोग सोल्व कर लिए। ये थोड़ा सा नया तरह का क्वेश्चन था, इस तरह का क्वेश्चन हमने प्रीवियस क्लासेस में नहीं किए थे। चलिए, तो ये क्वेश्चन भी हम लोग को सोल्व हो गया। अब अपने कुछ ऐसे क्वेश्चन पे आते हैं जो हमारे इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। मैं पहले बोल रखा हूं आप लोगों को कि ये जो आपका वीडियो है वो थोड़ा सा शॉर्ट होने वाला है, क्योंकि limit का लगभग पूरा पोर्शन मैं कवर कर दिया। यदि कुछ कुछ कोई पोर्शन आपका बच जाता है तो वो आपका कंटिन्यूटी वाले पार्ट में क्लियर हो जाएगा। तो हम लोग अपने बढ़ते हैं आज के वीडियो के अपने लास्ट क्वेश्चन की ओर। तब तक आप इसे नोट डाउन कीजिए। जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी कुछ इस प्रकार का है। तो मैं उम्मीद करूंगा आप लोगों से कि इस तरह के क्वेश्चन को आप खुद से भी सोल्व करें जो आपके बुक्स में दिए गए हैं। जो आप लोग ऐसा यदि बोलिए कि जो हमें नोट्स जो रहता है यहाँ पे यदि मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाऊं तो वो भी प्रोवाइड करवा सकता हूँ। उसके लिए टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ रहेगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। चलिए, ये तो बात हुई इस क्वेश्चन की। हम लोग अब कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ये तो हम आपका क्वेश्चन हुआ और ये फिर आपका limit वाला पार्ट हुआ। अब देखते हैं हम अपने इस लेक्चर के लास्ट क्वेश्चन को। जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार का है। चलिए, फाइंड, आपको निकालना है, क्या निकालना है, limit x tends to five f x, ठीक है, where f x is equal to mod x minus five. आपको ये क्वेश्चन थोड़ा सा छोटा जरूर दिख रहे होंगे, लेकिन ये बिल्कुल ही कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, क्योंकि मोड का पोर्शन यहाँ पे आपका आ गया। यदि मोड का पोर्शन आ जाता है तो आप लोग को थोड़ा सा ध्यानपूर्वक कार्य करना होता है। चलिए, इस क्वेश्चन को अब हम लोग सोल्व करेंगे। इस क्वेश्चन को कहाँ पे सोल्व करेंगे, तो x tends to five यानी फाइव के करीब सोल्व करेंगे। अब जो फंक्शन है इसमें एक ही फंक्शन दिया गया है, यानी जो पिछला क्वेश्चन हमारा था उसमें दो फंक्शन था, जीरो से बड़े वाले के लिए ऊपर वाला फंक्शन, जीरो से छोटा वाले के लिए नीचे वाला फंक्शन, कुछ इस प्रकार का था। मेरा कहने का सेंस है वहां पे दो फंक्शन था, एक है जो कम वाले के लिए, एक है जो ज्यादा वाले के लिए। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे x tends to five के लिए बिल्कुल एक ही फंक्शन है, या तो आप लेफ्ट हैंड limit निकालो या फिर राइट हैंड limit निकालो। तो हम लोग शुरू करेंगे लेफ्ट हैंड limit से। लेफ्ट हैंड limit बोले तो limit x tends to minus five minus limit x tends to five minus, इसके लिए आपका फंक्शन क्या है, पूरे के लिए फंक्शन है मॉड एक्स माइनस फाइव। चलिए तो हम लोग वैल्यू को पुट करेंगे, फाइव माइनस, यहाँ पे हम लोग को फाइव पुट करना है, यहाँ पे माइनस पुट करना है, तो क्या हो गया यहाँ पे, ये तो हो गया आपका वैल्यू जीरो। यदि आप राइट हैंड limit निकालते हैं, limit x tends to five plus, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन है तो ये क्वेश्चन इजी हो गए। यदि ये क्वेश्चन निगेटिव पोर्शन वाला होता, यानी ये जो आपका x tends to value five दिया हुआ है, ये फाइव ना होकर माइनस फाइव दिया हुआ था, तब क्या होगा वो बाद में देखेंगे। पहले तो हम लोग देख लेते हैं इस तरह के बात को। ये दिया हुआ है, चलिए इसका भी वैल्यू आपका फाइव माइनस फाइव हो जाएगा कितना, जीरो। ये तो क्वेश्चन की बात हुई, ठीक है। यदि यदि इसी क्वेश्चन में if x tends to five नहीं माइनस फाइव दिया हुआ रहता तब क्या होता इस वाले क्वेश्चन में, वो चीज़ हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। वो चीज़ कैसे देखेंगे, यदि x tends to minus five यहाँ पे होता, ठीक है, तो x tends to minus five होता तो उसके लिए निकालते हैं left hand limit, limit x tends to minus five minus, तो उसके लिए क्या हो जाता हो जाता आपका फंक्शन तो सेम ही रहता, मॉड एक्स माइनस फाइव। देखिए यहाँ पे क्या होता, यहाँ पे हम लोग पुट करते वैल्यू माइनस फाइव का मॉड माइनस फाइव, तो वैल्यू कितना आपका देता, मॉड है जो हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देता है। यदि मॉड के अंदर माइनस फाइव भी रखते हैं तो वो क्या करेगा, वो आपको वैल्यू दे देगा प्लस फाइव, तो प्लस फाइव माइनस फाइव आपका जीरो हो जाता, ठीक है। यहाँ पे यदि आपको विजिबल नहीं है तो मैं फिर से लिख देता हूँ, plus five minus five is equal to zero. और फिर राइट हैंड limit वाले केस में भी वही होता, limit x tends to minus five plus, इसके लिए भी मॉड एक्स माइनस फाइव, इसके लिए भी वही सेम चीज, मॉड फाइव माइनस फाइव बोले तो फाइव माइनस फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे भी वैल्यू जीरो आ जाता। तो यहाँ पे मैं बात ये कर रहा हूँ कि यदि ये जो टर्म है आपका, इसके लिए भी इसी तरह का वैल्यू आ गया, मतलब मॉड का प्रॉपर्टी मैं आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा बताना चाह रहा था कि मॉड ऑलवेज देता है, जैसे जिस प्रकार से बिहेव करता है आपका एक्स स्क्वायर, कुछ उसी प्रकार से आपका मॉड भी बिहेव करता है, कुछ उसी प्रकार से मैं बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि जो एक्स स्क्वायर है वो इक्वल टू होगा मॉड एक्स। कहने का मेरा सेंस है कि यदि इसमें भी निगेटिव वैल्यू हम लोग कुछ डालते हैं तो वो पॉजिटिव करके दे देता है, इसमें भी यदि निगेटिव वैल्यू डालते हैं तो वो पॉजिटिव करके देता है। ये दोनों इक्वल नहीं है, ये दोनों का नेचर इक्वल है, ठीक है।
और हम लोग जो बेसिक डिफरेंस एक्स स्क्वायर में और मॉड एक्स में है वो जानेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो यानी कंटिन्यूटी में। तो ये जो क्वेश्चन था हमारा सोल्व हो गया। यहाँ पे क्या था, left hand limit is equal to right hand limit, यानी limit एग्जिस्ट कर रहा है। यहाँ पे भी है left hand limit is equal to right hand limit, यहाँ पे भी जो है हमारा फंक्शन एग्जिस्ट कर रहा है। तो ये हमारे वीडियो का आखिरी क्वेश्चन था। इस आखिरी क्वेश्चन के साथ ही हम अपने लेक्चर को अब एंड करेंगे। और आखिरी में मैं यही बोलूँगा कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल knowledge humsafar को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और फिर ज़रूरतमंद साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो thank you दोस्त, जय हिंद। मैं आप लोगों के लिए मैथ्स का लेक्चर लाता हूं और जो हमारे सर हैं वो ऑलरेडी आप लोगों को कुछ अपलोडेड वहाँ पे वीडियो मिलेंगे, जैसे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के कुछ लेक्चर मिल जाएंगे या फिर फिजिक्स के लेक्चर आपको वहाँ मिलेंगे। तो मैथ्स तो आ रहा आ ही रहा है यहाँ पे, फिजिक्स और केमिस्ट्री वो भी आ रहा है। तो आप लोगों को फुल प्लेटफॉर्म मिलेगा यहाँ पे। जो लोग होंगे इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, या फिर Jee की तैयारी कर रहे होंगे, Neet की तैयारी कर रहे होंगे, या फिर airforce और Navy की तैयारी कर रहे होंगे, उन लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है। वो लोग यदि यहाँ जुड़ते हैं तो उन लोगों को काफ़ी फायदा होने वाला है यहाँ पे। तो thank you दोस्त, जय हिंद। फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए जोश के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।